हेलो दोस्तों, welcome to Sleepy Classes. दोस्तों, newspaper थ्रू Pre-mix के अंदर हम आज का newspaper और एमसीक्यू डिस्कस करेंगे। तो बहुत से क्वेश्चन है जो संडे का newspaper भी आया उसके अंदर भी टॉपिक है, वो भी हम साइंस एंड टेक्नोलॉजी के स्पेशली वो डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, हमारे बहुत से कोर्सेज लॉन्च किए गए हैं, करंट अफेयर टेस्ट सीरीज़, ठीक है दोस्तों। उसके अलावा करंट अफेयर टेस्ट सीरीज़ तीनों को कॉम्प्रिहेंसिव Course है, आप ये भी ले सकते हो। और उसके बाद जीएस का क्रैश Course अलग से प्रोवाइड किया गया, अगर किसी को लगता है कि बाकी प्रिपेयर है तो जैसे करंट अफेयर वगैरह उसने किए हुए हैं तो यहाँ पे कर सकते हो। और अगर आपको लगता है कि आपका जीएस अच्छे से बेसिक कंसेप्ट क्लियर है तो आप करंट अफेयर का Course भी ले सकते हो। चलिए जी, तो पहले स्टैचू ऑफ इक्वालिटी, तो कल हमने ये क्वेश्चन कर लिया था इसके ऊपर, तो अब यहाँ पे बात डिस्कस करने की ज़रूरत नहीं है। फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। फर्स्ट क्वेश्चन है, Omicron is now in community transmission in India and has become dominant in multiple metros. Which among the following is or are correct in context to community transmission? जैसा कि आपको पता है कि <clears throat> हमने जो पॉजिटिविटी रेट है, है ना, टोटल पॉजिटिविटी रेट जिसको टीपीआर बोलते हैं, ये हमने पिछली दो तीन क्लासेस से पहले हमने इसको डिस्कस किया था डिटेल में। टेक्नोलॉजी के ऊपर क्वेश्चन आता है, प्रोसेस के ऊपर क्वेश्चन आता है, बेसिक कंसेप्ट के ऊपर क्वेश्चन आता है, तो उसी के ऊपर ये क्वेश्चन है। कम्युनिटी ट्रांसमिशन के कंटेक्स्ट के अंदर क्या क्या स्टेटमेंट सही है। फर्स्ट है, new cases can not be traced to those who have an international travel history. Second है, cases can be linked to specific cluster. Third है, it is the final and worst stage of disease transmission. तो कौन सी सही है? One only, two and three, one and three, all of the above. तो यहाँ पे अपना आंसर आएगा दोस्तों वन ओनली। ये दोनों स्टेटमेंट गलत है। अब ये स्टेटमेंट कैसे गलत है, जब हम इसके बेसिक कंसेप्ट को क्लियर करेंगे तो हमें इसका आंसर बहुत ही ईजी लगेगा। चलिए देखते हैं। ये न्यूज़ थी, ठीक है जी, द हिंदू के अंदर आज का newspaper. अब यहाँ पे बात करते हैं। <clears throat> हुआ क्या कि जो ओमिक्रॉन है उसको बोला गया कि रिसेंटली इंसाकॉग, जो एक जॉइंट इनिशिएटिव है ministry of health and department of biotechnology और बाकी लेबॉर्ट्री, जो हमें जीनोमिक वेरिएशन के जैसे कोविड है, सार्स है, है ना, सी ओ वी टू, इसके अंदर कोई नया वेरिएंट आता है तो उसके अंदर क्या जीनोम, उसके जीन की क्या पोजीशन है, जिसके बेसिस के ऊपर हम बताते हैं कि ये नया वेरिएंट है या क्या है। अब यहाँ पे ये बोला जा रहा है कि जो केस है मोस्टली एसिम्टोमेटिक रहते हैं ओमिक्रॉन के। जैसा कि आपको पता है कि पहले हमने ये पढ़ा था, जो स्टडी बोलती थी कि ओमिक्रॉन जो है वो हमारा जैसे नेज़ल है ना, यहाँ पे पाइप और थ्रोट, इस एरिया के अंदर ही ज़्यादा रिसाइड करता है, लंग्स के अंदर इतना ये नहीं जाता। इसीलिए यहाँ पे अगर हम देखें कि बहुत ज़्यादा लंग्स की केसेस भी नहीं आए। और इन्होंने बोला कि क्योंकि ये यहाँ पे रहता है तो यहाँ पे इसका ट्रांसमिशन बहुत तेज़ी से होता है, स्प्रेड बड़ी जल्दी होता है। तो यहाँ पे ये बोला यार हॉस्पिटलाइजेशन आई आईसीयू के केसेस जो हैं वो अभी इंक्रीज़ कर रहे हैं, तो यहाँ पे एक कंसर्न है। इसके अलावा एक और वेरिएंट है, इसके बारे में बात की गई कि लेकिन ये बहुत बड़ा अभी हमारे लिए कंसर्न नहीं है, खैर इसको हम छोड़ भी सकते हैं, अगर आएगा तो देख लेंगे।
ठीक है जी। अब यहाँ पे बात करते हैं, कोई भी केस जब बढ़ता है, जैसे चाइना के अंदर भाई केसेस आए स्टार्टिंग के अंदर, तो यहाँ पे मान लीजिए चाइना से इंडिया में कोई आ रहा है तो उसको केसेस, उसको कोविड है, है ना, तो अब इम्पोर्टेड केसेस है तो उसको वो फर्स्ट स्टेज होता है, हो जाती है इम्पोर्टेड केसेस। मतलब चाइना से अगर आप ये सोचो कि दुनिया में कैसे फैला, इंडिया की बात करते हैं, सबसे पहले कहीं ना कहीं से बाहर से इंडिया के अंदर केस आया तो वो फर्स्ट स्टेज है इम्पोर्टेड केसेस। उसके बाद उस इम्पोर्टेड केसेस की वजह से, है ना, लोकल लोगों को, बाकी लोगों को भी होगा, तो वो स्टेज आ गई सेकेंड। उसके बाद जैसे मान लीजिए सेकंड स्टेज के अंदर कोई इंसान है, ठीक है जी, इसको कोविड हुआ, अब हेल्थ ऑफिशियल ने देखा इसको कोविड है, उसके बाद ट्रेस किया कि तू किससे किससे मिला था, है ना, तो इसने बोला कि पर्सन ए से मैं मिला था। पर्सन ए की जब हिस्ट्री पता की कि तू कहाँ से तुझे कोविड हुआ या तेरे से यहाँ पे इसको हुआ है ना, तो वो बोलेगा मैं फ़ॉरेन से, यूके से आया था या फॉरेन कंट्री से। तो हमने ट्रेस कर लिया इसका ओरिजिन कि कहाँ से ये ओरिजिन हुआ जो इस पर्सन को हुआ, वो सेकंड स्टेज के अंदर हो जाता है। लेकिन उसके बाद क्या होता है, बहुत तेज़ी से फैलने लगता है, है ना, कम्युनिटी के अंदर। तो वहाँ पे आप उसका जो ट्रेस, उसको ट्रेस नहीं कर सकते, है ना, कि भाई ये कहाँ से आया। वो बंदा कहता है यार मैं तो बहुत से लोगों से मिला था, इससे उससे, और हम पता नहीं कर पाते कि ये फ़ॉरेन से कोई ऐसा इंसान है जिससे ये चेन फैली है जो फ़ॉरेन से आया था। उसको बोलते हैं कम्युनिटी ट्रांसमिशन। और ये कम्युनिटी ट्रांसमिशन पास्ट के अंदर गवर्नमेंट ने डिनाई भी किया कि इंडिया कम्युनिटी ट्रांसमिशन के अंदर नहीं है, उसकी न्यूज़ भी आज मैं आपको बताऊंगा। अब ये कम्युनिटी ट्रांसमिशन के बाद अनकंट्रोलेबल कंडीशन रहती है जो फाइनल स्टेज है, ठीक है, that is epidemic. So epidemic जो है that is a final and worst stage of disease, ठीक है, जो होती है। तो यहाँ पे अगर हम स्टेटमेंट देखें अपनी भाई, तो स्टेटमेंट क्या बोलती है, cases can be linked to specific cluster, नहीं कर सकते। In this it is a final and worst, वो तो एपिडेमिक है, तो ये भी स्टेटमेंट गलत है। <clears throat> ठीक है जी। अगर आपको एपिडेमिक की भी डेफिनेशन पता है, आपको उस चार स्टेजेस की पता है, आप तीसरा पॉइंट भी निकालोगे गलत तो अपना आंसर यहाँ पे निकल जाएगा। चलिए अब यहाँ पे हो गया बात, तो यहाँ पे थोड़ा सा पास्ट में आते हैं। मई 2021 के अंदर इंडिया ने बोला कि भाई हमारा कम्युनिटी ट्रांसमिशन नहीं है, तो इनसे बिठा के बोला कि भाई बताओ आपका कौन सा ट्रांसमिशन है। तो इंडिया ने बोला हमारा कम्युनिटी ट्रांसमिशन नहीं है, गवर्नमेंट ने डिनाई किया, उन्होंने बोला हमारा क्लस्टर ऑफ केसेज है। Cluster of cases basically community transmission से पहले एक सब सेक्टर है, ठीक है, चार बड़ी स्टेज है, ये सब स्टेज बीच में आती है, ठीक है, मतलब जो कम्युनिटी ट्रांसमिशन जस्ट होने से पहले। यहाँ पे क्या होता है कि कुछ क्लस्टर के अंदर केसेस फैल जाते हैं, ठीक है दोस्तों। अब जब क्लस्टर ऑफ के अंदर केसेस फैल गए, कुछ कुछ मतलब मतलब इंडिया के कुछ रीजन के अंदर केसेस काफ़ी फैल गए, जैसे मुंबई वगैरह उस एरिया के अंदर, लेकिन उसके बाद जो थ्रू आउट इंडिया फैलते गए तो वो अपनी आ जाती है कम्युनिटी ट्रांसमिशन। सो ये एक अलग कैटेगरी है जो इससे जस्ट पहले आती है, ठीक है दोस्तों। इसके अलावा अगर हम देखें एग्जाम्पल वगैरह, यूएस, ब्राज़ील, यूके, फ्रांस वगैरह, इन्होंने लेबल कर दिया था उस टाइम पे कम्युनिटी ट्रांसमिशन है। कम्युनिटी ट्रांसमिशन की अगर एग्जैक्ट डेफिनेशन देखनी है, new cases in last 14 days.
Can not be traced to those who have international travel history when the cases can not be link to specific cluster. और यहाँ पे आप क्लस्टर से भी लिंक नहीं कर सकते। मान लीजिए ये क्लस्टर ए है, यहाँ पे बहुत सारा कोविड फैल गया, अब इस इंसान को हुआ हो गया, तो आप ये नहीं कह सकते इस क्लस्टर से हुआ है, ठीक है। क्यों? क्योंकि भाई बहुत से क्लस्टर बन गए, वो बर्स्ट हो गए। जो अब एक रीजन के अंदर कोविड था अब वो बर्स्ट हो गया, अब वो थ्रू आउट यहाँ पे ये फैल रहा है, ठीक है दोस्तों। अब बात करते हैं आगे, सेकंड क्वेश्चन देखिए, in India more than three fourth of the area occupied by elephant and tiger is common. The number of elephant in area in India are increasing since last two decades. India is home to nearly 75% of global tigers and 60% of world's elephant population. One only, one and two only, one and three, two and three. ये क्वेश्चन जो है दोस्तों, ऐसे क्वेश्चन अब UPSC के अंदर आते हैं। पहले क्या होता था कि मान लीजिए आपको एक स्पीसीज है, उसके ऊपर तीन पॉइंट आ गए, ज़्यादातर ऐसे क्वेश्चन आते थे। लेकिन अभी उनका ट्रेंड कम हो गया। अगर आप देखोगे तो मल्टीपल, आपको एक में लायन के बारे में पूछा गया, दूसरे में टाइगर के बारे में पूछा गया, एक में राइनो के बारे में पूछ लिया है ना, <coughs> ऐसी स्टेटमेंट आती हैं। तो यहाँ पे भी यही है। और दूसरी बात, अब वो स्टेटमेंट <coughs> IUCN वगैरह स्टेटस कम पूछते हैं, ज़्यादातर इसके ऊपर फोकस रहता है कि उनकी जो पैटर्न है, है ना, वो कैसे कैसे इंडिया के अंदर कहाँ कहाँ पे पाए जाते हैं, उसके बारे में क्वेश्चन आता है। तो फर्स्ट क्वेश्चन है more than three fourth of India जो एरिया जो है, है ना, अराउंड नाइन्टी परसेंट, ठीक है, ऑक्यूपाई बाय एलिफेंट और टाइगर, ये कॉमन है। इसका इसी रीजन से गवर्नमेंट ने ये स्टेप लिया कि इन दोनों का जो सेंसस है वो इकट्ठा करेंगे बाय 2022, ये अनाउंस किया गया था। इसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे डिटेल में। Number of elephant in India are increasing since last two decade, ये स्टेटमेंट गलत है। India is home to 75% global tiger और 60% ऑफ वर्ल्ड एलिफेंट। UPSC यहाँ पे सीधा थ्री फोर्थ वगैरह टर्म यूज़ कर सकती है, ये आपने ध्यान रखना, ये सही है स्टेटमेंट, ठीक है दोस्तों। चलिए यहाँ पे elephant corridor to be restored in South Bengal, इसके कंटेक्स्ट के अंदर न्यूज़ में है। जैसा कि आपको पता है लास्ट टू लास्ट ईयर जब क्वेश्चन इसके ऊपर एलिफेंट के ऊपर क्वेश्चन भी आया था, जो सेंसस के कंटेक्स्ट के अंदर आपको आपने थोड़ा सेंसस पढ़ा था तो आप इजी से उसको पता कर सकते थे। बात यहाँ पे ये हो रही है फ्रेगमेंटेड एंड पैची फॉरेस्ट है। क्यों फॉरेस्ट जो है बहुत से, अगर हम एग्रीकल्चर लैंड के लिए भी यूज़ कर रहे हैं, है ना, तो क्या हो रहा है कि फॉरेस्ट श्रिंक कर रहे हैं और उसकी फ्रेगमेंटेशन हो रही है, जिसकी वजह से ह्यूमन एनिमल जो है वो कॉन्फ्लिक्ट बढ़ रहा है। यही डेटा है जो अपना मेंस के अंदर आपने ये वाला यूज़ करना है, 2014 से 19 तक कितनी डेथ हुई, ठीक है, एलिफेंट की। इसके अलावा डिग्रेडेशन ऑफ फॉरेस्ट मैंने ऑलरेडी बता दिया कि फ्रेगमेंटेशन हो रही है। वो ज्वाइंट फॉरेस्ट मैनेजमेंट जब कम्युनिटी फॉरेस्ट की बात करते हैं, कम्युनिटी ओनरशिप लेती है, तो वो क्या करती है कि कुछ वो फॉरेस्ट एरिया को कुछ ऐसे ट्रीज़ वगैरह के अंदर कन्वर्ट करना चाहते हैं जिसको वो कमर्शियली यूज़ कर पाए, ठीक है, जिसकी वजह से जो ओरिजिनलिटी है उस फॉरेस्ट की वो भी डिस्ट्रॉय हो रही है। अब बात करते हैं एशियन एलिफेंट की, इंडेंजर है 60% ऑलरेडी हमने बता दिया, natural heritage animal of India, ये स्टेटमेंट भी इंपॉर्टेंट है, अगर UPSC कई बार सिंपल क्वेश्चन भी पूछती है।
अब जो ह्यूमन एलिफेंट कन्फ्लिक्ट है इसको डिक्रीज़ करने के लिए अलग अलग स्टेट ने बेस्ट प्रैक्टिसेस यूज़ की, जैसे एलिफेंट प्रूफ ट्रेंचेस तमिलनाडु के अंदर, हैंगिंग फेंसेस, then rubble walls, ठीक है, ताकि एलिफेंट को एक जगह पे रिस्ट्रिक्ट किया जाए। वाटर सोर्सेज, एक एरिया के अंदर वाटर सोर्स एलिफेंट के अंदर बढ़ा दिया गया ताकि वो वहीं पे पानी वगैरह पीने के लिए जाए, उसको बाहर जाने की ज़रूरत ना पड़े। इसके अलावा चिली स्मोक वगैरह यूज़ हो रही है, then technology, SMS alert system, ये सारा सेटअप किया जा रहा है। तो ये मेंस के लिए अपना इंपॉर्टेंट है। प्री के कंटेक्स्ट के अंदर यहाँ पे क्वेश्चन नहीं बनेगा इस स्लाइड के अंदर। प्री के क्वेश्चन बनेगा, एक माइक प्रोग्राम है, UPSC पूछे किससे रिलेटेड है, आपने बस वहाँ पे ऑप्शन लगा देना है, आपके मार्क्स आ जाएंगे। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे क्या है कि इलीगल किलिंग है, उसको हम डिक्रीज करने की इसके अंदर कोशिश कर रहे हैं। UPSC दूसरा क्वेश्चन प्रोजेक्ट एलिफेंट के बारे में पूछ सकती है, 1992 के अंदर आ, हमने लेके आए, ठीक है। यहाँ पे सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है, इसी के ऊपर आपका आंसर सही या गलत होगा, ये आपने ध्यान रखना है। एलिफेंट सेंसस की बात करते हैं दोस्तों, हमने कल पढ़ा था लास्ट क्लास के अंदर, टाइगर का हर चार साल बाद, लायन का हर पाँच साल बाद, एलिफेंट का हर पाँच साल बाद, ये आपने ध्यान रखना है। 2017 के अंदर हुआ, 2015 के अंदर लायन का हुआ, 2018 के अंदर लास्ट जो है टाइगर का हुआ। तो अभी 2022 के अंदर टाइगर का बात हो रही है चार साल बाद। लायन का 2015 के अंदर हुआ था, उसके बाद 2020 को, ठीक है। वहाँ पे हमने अवलोकन वाला जो कंसेप्ट पढ़ा था, पुनः अवलोकन, वो उसके लिए यूज़ किया गया था लायन के लिए, क्योंकि भाई कोविड का टाइम था। एलिफेंट का जो है सेंसस हुआ था 2017 के अंदर, ठीक है दोस्तों। अब यहाँ पे एलिफेंट का जो 2012 के अंदर सेंसस हुआ था, उसके अंदर जो नंबर था वो कम था एज़ कंपेयर टू सॉरी, जो 2017 के अंदर जो नंबर था वो कम था as compare to 2012। So it means कि 2012 से हमारा जो नंबर है डिक्रीज़ हुआ है। लेकिन अगर हम लास्ट सेंसस का कंपैरिजन करें, टाइगर और लायन दोनों का नंबर इंक्रीज हुआ है, ये आपने ध्यान रखना है। एलिफेंट का नंबर लास्ट सेंसस के कंपैरिजन डिक्रीज हुआ था, ये बस ट्रेंड आपको याद रखना है। नंबर यहाँ पे कर्नाटका, असम, केरला। UPSC ने केरला का नाम पूछा था कि हाईएस्ट नंबर ऑफ एलिफेंट है, तो वो स्टेटमेंट गलत हो गई, तो यहाँ पे अपना स्टेटमेंट वो अपना आंसर निकल जाता था, ठीक है जी। अब बात करते हैं <clears throat> कॉमन सर्वे। अब एग्जाम क्या सोचा इन्होंने, गवर्नमेंट ने क्या सोचा कि भाई टाइगर का जो सेंसस है वो हो रहा है अपना अराउंड फोर साल बाद, है ना, जो एलिफेंट का हो रहा है पाँच साल बाद, तो मतलब ऐसा तो नहीं सेम ईयर के अंदर ये हर बार होते हैं, है ना, कई बार हो गया, जैसे बीस साल के बाद आ जाता है, है ना, कि भाई ये टाइगर वाला जो पांचवा होगा और एलिफेंट का फोर्थ होगा, है ना, उस टाइम के ऊपर आप सोच सकते हो शायद मिल जाए। लेकिन अब इनके जो दोनों की जहाँ पे ये रहते हैं नाइन्टी परसेंट एरिया सेम है, तो अलग अलग दो बार खर्चा बहुत आता है आता है। तो गवर्नमेंट ने बोला कि भाई हम एक ही सर्वे जो 2022 से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो खैर यहाँ पे इस साल हमें पता भी चल जाएगा क्या इसका रिजल्ट निकलता है। थर्ड क्वेश्चन देखिए, oil spill prevents sufficient amount of sunlight from penetrating the surface and it also reduces the level of dissolved oxygen. Second है, as per International Convention on Civil Liability for Bunker Oil Pollution 2001, the owner of vessel are responsible for damage caused by oil leaks. Third है, rough seas are best suited for skimming and burning of the oil spill.
ठीक है दोस्तों। सो यहाँ पे अगर बात करें one and two, two and three, one and three, all of the above, तो यहाँ पे कौन सा है तो वो स्टेटमेंट हमने देखनी है। दोस्तों ये क्वेश्चन अगर मैं UPSC के बात करूँ तो टफ के अंदर आएगा, थोड़ा सा टिपिकल क्वेश्चन है। हाँ, लेकिन जैसे मान लीजिए आपको फर्स्ट स्टेटमेंट पता है कि ये सही होगी, सेकंड स्टेटमेंट आपको पता है कि सही होगी, अगर आपने थोड़ा सा पढ़ा है। देखो बंकर कन्वेंशन हुई थी इससे रिलेटेड, ठीक है जी। बंकर कन्वेंशन किसे ऑयल स्पिल से रिलेटेड है, बस इतना आपने याद रखना। ये भी बोलती है कि जिसने जिसका वेसल है वही रिस्पॉन्सिबल है अगर ऑयल स्पिल बहुत सारा ऑयल वगैरह ओशन के अंदर वहाँ पे चला जाता है तो, है ना। बहुत से आपने देखा होगा वेसल वगैरह ऑयल ट्रांसपोर्ट करते हैं एक जगह से दूसरी जगह कंट्री से, तो अब सी के थ्रू जब जाते हैं तो वहाँ पे लीकेज होगी तो ऑयल स्पिल हो जाता है, उसका इम्पैक्ट बहुत होता है, वो हम डिस्कस करेंगे इसी क्लास में। अब यहाँ पे पहली दो स्टेटमेंट तो आपने निकाल दी, तो आपको बस दोनों में से एक ऑप्शन बचता है, या तो वन एंड टू या ऑल ऑफ the above, तो फिफ्टी फिफ्टी तक आप पहुँच सकते हो, थोड़ी सी नॉलेज है। ये थोड़ा सा डिफिकल्ट क्वेश्चन है, जो स्टेटमेंट है ये स्टेटमेंट रॉन्ग है दोस्तों, ठीक है जी। चलिए इसके बारे में पढ़ेंगे। ये था पेरू डिक्लेयर्स एनवायरमेंटल इमरजेंसी। अभी हमने पहले पढ़ा था टोंगा के अंदर वॉल्केनो इरप्ट हुआ, उसकी वजह से सुनामी की वेव्स आई और जिसका इम्पैक्ट हो रहा है यहाँ पे ऑयल स्पिल जो है वो लीक हो गया, ऑयल लीक हो गया, ठीक है जी। अब यहाँ पे ऑयल लीक हो गया तो अब इसका इम्पैक्ट क्या होता है इसके बारे में देखते हैं। देखो सिंपल भाषा में आपको बताता हूँ दोस्तों, यहाँ पे ऑयल जो है जब पानी के अंदर जाता है, है ना, पानी के अंदर जाएगा तो ये ऊपर लेयर बनाता है, लेयर बनाएगा तो ऊपर से अपनी सनलाइट क्या ट्रैवल कर पाएगी नीचे? नहीं कर पाएगी, क्योंकि यहाँ पे इसकी ट्रांसपेरेंसी डिक्रीज हो जाती है। सो यहाँ पे मान लीजिए बहुत से जो एल्गी से लेके, है ना, अलग अलग जो फोटोसिंथेसिस करते हैं, है ना, उनकी फोटोसिंथेसिस डिक्रीज हो जाएगी, मतलब उनका ऑक्सीजन जो इन जो रिलीज़ करते थे वो भी डिक्रीज हो जाएगी, पहली बात। दूसरी बात, यहाँ पे माइक्रो ऑर्गेनिज्म भी अंदर होंगे, कौन कौन से होंगे? एरोबिक भी होंगे जिनको ऑक्सीजन चाहिए, एनारोबिक भी होंगे, है ना, जिनको जो ऑक्सीजन के बिना काम करते हैं। जब यहाँ पे फोटोसिंथेसिस डिक्रीज हो जाएगी तो इनकी हो जाएगी डेथ। अब अगर डेथ हो जाएगी तो इनको एरोबिक जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं वो इनको ब्रेक डाउन करेंगे, तो एरोबिक जिनको ऑक्सीजन चाहिए तो जो अंदर ऑक्सीजन है उसको ये यूज़ करते जाएंगे। जब ये ऑक्सीजन कम हो जाएगी, ख़त्म हो जाएगी या बहुत ही कम हो जाएगी तो एनारोबिक काम करना स्टार्ट कर देंगे, क्योंकि ये ऑक्सीजन की एब्सेंस के अंदर काम करते हैं। कुल मिला के ये है, यहाँ पे दो काम हो रहे हैं, एक तो ऑक्सीजन जो ऑलरेडी है, जो डिजॉल्व ऑक्सीजन है वो डिक्रीज़ हो रही है क्योंकि उसका यूज़ हो रहा है, दूसरा जो फ्रेश रिलीज़ होनी थी वो भी डिक्रीज़ हो रही है, है ना। तो यहाँ पे बहुत से एनिमल स्पीसीज़ हैं, है ना, अगर हम बात करें भाई फिश वगैरह ये सारी, तो उनको ऑक्सीजन कहाँ से मिलेगी, उनको ऑक्सीजन नहीं मिलेगी, जिसकी वजह से उनकी भी डेथ हो जाएगी। तो मिल मिला के बात ये है, जो हमारी यहाँ पे स्टेटमेंट है, क्या करती है, प्रिवेंट करती है सफिशिएंट अमाउंट ऑफ सनलाइट, क्योंकि ऊपर लेयर बन जाती है, और जो डिजॉल्व ऑक्सीजन है उसका भी लेवल जो है रिड्यूस कर देती है। इसके अलावा ये क्या करती है, जैसे बहुत से बर्ड वगैरह भी है ना वाटर के अंदर, तो यहाँ पे उनके फीदर जो फर है वहाँ पे ऑयल जम जाता है, जिसकी वजह से क्या होता है, जैसे मान लीजिए पानी के अंदर गए और उसके बाद वो बाहर आ गए तो ऑयल जम जाता है, तो उनका क्या होता है कि बॉडी का टेम्परेचर थोड़ा सा अब वो फर फर होती है वो मेंटेन रखती है कि भाई बाहर से ठंड ना लगे। अब इसकी वजह से वो काम कम हो जाता है और जिसकी वजह से वो ठंड लगने से मर भी सकते हैं, हाइपोथर्मिया कहते हैं। इसके अलावा मार्शेज हो गई, मैंग्रोव्स हो गए, मैंग्रोव का भी वही सिस्टम है, है ना, उनकी जो रूट्स हैं वो वहाँ से एयर से न्यूट्रिशन लेती हैं, तो उसके अंदर भी कवरेज आ जाती है, तो सफोकेशन से उनकी भी डेथ हो सकती है। ठीक है दोस्तों, ये सारा इंपैक्ट पड़ता है। अब इनको हटाया कैसे जाए, एक होती है स्किमिंग, ठीक है, यहाँ पे स्किमिंग अगर आप देखोगे ऑयल है उसको एक एरिया के अंदर कवर किया जाता है, उसके बाद उसको अब्जॉर्ब करके टैंकर के अंदर डाल लिया जाता है। बर्निंग, आग लगा सकते हो, ठीक है। डिस्पर्शन, केमिकल आपने स्प्रे कर दिए बहुत से और उसको डिस्पर्स कर दिया उस टाइम पे, तो ये तीन मेजर स्ट्रेटजी हैं, ठीक है दोस्तों। तो केमिकल भी यूज़ कर सकते हो। इसके अलावा बायोलॉजिकल एजेंट है, है ना, जैसे मिथाइलोसेला है, ठीक है दोस्तों, ये भी आ, आप ऑर्गेनिज्म का अपने नाम याद रखना इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा ऑयल जैपर है जो महाराष्ट्र के अंदर यूज़ किया गया था, ठीक है दोस्तों, लेकिन इसका इम्पैक्ट हुआ था, बाद में बोला गया कि मैंग्रोव के अंदर ऊपर इम्पैक्ट हुआ था, तो इसको थोड़ा सा इसका क्रिटिसिज्म भी उस टाइम पे हुआ था। अब बात करते हैं कि स्किमिंग जो है, जैसे मान लीजिए सनलाइट है, विंडी है, रफ सी है, कोल्ड है, नियर शोर, कौन से एरिया के अंदर आपने ऑयल स्पिल को हटाना है। स्किमिंग का मेथड जो है सनलाइट के अंदर अच्छा चलता है, लेकिन अगर आप देखोगे रफ के अंदर, रफ सी है, है ना, टर्बुलेंट सी है, वहाँ पे आपका कोई भी मेथड अच्छे से ना बर्निंग होता है, क्योंकि ये भी डिस्पर्स हो सकती है, डिस्पर्सिंग भी आपने एक, क्योंकि देखो जितना ज़्यादा रफ सी होगा तो आपका जो ऑयल है वो एक जगह के ऊपर आपको नहीं बहुत तेज़ी से इधर उधर भागेगा, तो वहाँ पर आपकी कोई भी स्ट्रेटजी जो है इनमें से काम करती हुई हमें नहीं दिखती। तो ये आपने याद रखना है। बस सनलाइट जो है वो अच्छी है, ठीक है, विंडी हो वो भी ना हो इतना, क्योंकि एक जगह के ऊपर ऑयल हम चाहते हैं एक ही जगह के ऊपर रहे, ठीक है जी। तो यहाँ पे बाकी इन दोनों को आप छोड़ भी दो कोई बात नहीं, यहाँ पे रफसी वाला आपने कंसेप्ट थोड़ा सा ध्यान में रखना है। फोर्थ क्वेश्चन देखिए, consider the following statement in context to CT value. Indian Express के अंदर बहुत अच्छा आर्टिकल आया, पास्ट लास्ट ईयर भी आई थिंक जो ये इसके ऊपर आर्टिकल आया था हमने तब भी कवर किया था, इस बार भी आर्टिकल आया है तो आज का वो भी देखते हैं। First statement, it refer to the number of cycles after which virus can be detected. Second, generally low CT value means low viral load. Third, high CT value means more severity of disease. Very very ये स्टेटमेंट दो हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। UPSC अगर स्टैंडर्ड का क्वेश्चन बनाएगी है ना अपने हिसाब से, तो ऐसा ही क्वेश्चन बनेगा, उसका कंपैरिजन किया जाएगा वायरल लोड और सिवियरिटी ऑफ डिजीज से डेफिनेटली। तो यहाँ पे जो अपना आंसर आता है वो है वन ओनली, ये दोनों स्टेटमेंट गलत है। अब पहले समझते हैं दोस्तों आरटीपीसीआर क्या है। आरटीपीसीआर को डिटेल में नहीं बताऊंगा, आपको थोड़ा सा आइडिया दूंगा। वायरस आरएनए है, आरएनए को पहले हम डीएनए के अंदर कन्वर्ट करते हैं और डीएनए की बाद में हम कॉपीज बनाते हैं, ठीक है जी। आरटीपीसीआर के अंदर होता ऐसा है कि आपने सैंपल लिया, सैंपल आपके बॉडी से, और उसको आरएनए को हमने डीएनए के अंदर कन्वर्ट किया, कॉपीज बनाई।
अब जब ये एक से दो कॉपी बनती हैं, दो से चार बनती हैं, चार से आठ बनती हैं, ये हो गया अपना एक साइकिल, ठीक है जी, एक साइकिल। ये हो गया दूसरा साइकिल, साइकिल नंबर टू, ये हो गया साइकिल नंबर थ्री। इस एक साइकिल को जो बोलते हैं हम सीटी वैल्यू, अगर मान लीजिए सीटी वैल्यू है थर्टी फाइव, इट मीन्स कि हमने ऐसे थर्टी फाइव साइकिल चलाए हैं, मतलब यहाँ पे अभी थ्री चलाए हैं, तीन से जब चार चलाएंगे तो सोलह, तो अगर चार चलाओगे तो आपको देखोगे जो डीएनए का नंबर वो बढ़ गया। इसी तरह बढ़ते बढ़ते थर्टी फाइव में बहुत ज़्यादा हो जाएगा। अब इसका रेलिवेंस क्या है, मान लीजिए दोस्तों किसी पेशेंट के अंदर दो पेशेंट हैं, पेशेंट ए पेशेंट बी, ठीक है, इसको अभी अभी कोविड हुआ है और इसके इतना बॉडी के अंदर वायरस है नहीं, अभी मल्टीप्लाई कर रहा है, इसको दस दिन हो गए, ठीक है दोस्तों, तो इसकी बॉडी के अंदर वायरल जो वायरस है उसका नंबर बहुत हाई है, तो इसको बोलेंगे हाई वायरल लोड, ये है लो वायरल लोड इसकी बॉडी के अंदर। अब मान लीजिए इस इन्होंने दोनों ने आरटीपीसीआर करवाया, अब पर्सन जो बी है उसका जो हमने तीन साइकिल चलाए, ठीक है, यहाँ पे आके पर्सन बी का डिटेक्ट हो गया, ठीक है, क्यों? क्योंकि भाई पर्सन बी के अंदर ऑलरेडी वायरस ज़्यादा है, आरएनए भी ज़्यादा है, तो यहाँ पे ईजिली डिटेक्ट हो जाएगा। हम इसका नंबर क्यों बढ़ा रहे हैं, ताकि वायरस को हम डिटेक्ट कर पाएँ, ठीक है जी। अब पर्सन ए है, इसकी बॉडी के अंदर बहुत कम है, तो आपको हो सकता है कि यहाँ पे पाँच के बाद ये इसकी बॉडी के अंदर डिटेक्ट होकर पर्सन ए को वायरस जो अपना ये है कोविड है, ठीक है। सो जितना वायरल लोड जो है वो कम होगा, ज़्यादातर क्या होता है उतनी बार आपको उतना नंबर इंक्रीज़ करना पड़ता है ताकि कहीं ना कहीं वायरस हमारा जो है वो कोविड डिटेक्ट हो पाए। सो जनरली क्या होता है कि लो सीटी वैल्यू का मतलब होता है हाई वायरल लोड जनरली, ठीक है दोस्तों। अब तीसरी स्टेटमेंट है, अब ये तो हो गया। तीसरी स्टेटमेंट दोस्तों ये है कि जो सिवियरिटी ऑफ डिजीज़ है, ठीक है, सिवियरिटी ऑफ डिजीज़ मतलब पर्सन ए है पर्सन बी है, पर्सन ए की बॉडी के अंदर वायरस लोड जो है वो लो है, यहीं पे एग्जांपल इसी को मैं बता रहा हूँ। पर्सन बी के अंदर वायरस लोड जो है वो हाई है, है ना। हो सकता है पर्सन बी जिसकी बॉडी के अंदर वायरस लोड हाई है, अगर मैं सीटी वैल्यू देखूं तो इसकी सीटी वैल्यू जो है वो जनरली हाई होगी क्योंकि लो है वायरल लोड, इसकी जो है वो लो होगी। यहाँ पे क्या है, high CT value, high CT value किसकी है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे high CT value means more severity, severity का इससे कोई भी लेना देना नहीं। इवन आपको यहाँ पे अगर कंपैरिजन भी करोगे सीटी वैल्यू से कोई लेना देना नहीं है, क्यों नहीं है? मान लीजिए किसी पर्सन है, कोई पर्सन की लंग्स के अंदर इन्फेक्शन ज़्यादा है, ठीक है, और दूसरा पर्सन है उसकी उसको भी कोविड है, लेकिन उसको कुछ भी सिम्टम नहीं है, वो एसिम्टोमेटिक है, है ना। अब दोनों का हमने आरटीपीसीआर करवाया तो दोनों की सीटी वैल्यू आई, सपोज करो दस के बाद दोनों डिटेक्ट हो गए, है ना। तो यहाँ पे एक के अंदर सिविरिटी ऑफ डिजीज़ ज़्यादा है जिसके लंग्स की प्रॉब्लम आ गई बहुत ज़्यादा, एक के अंदर है ही नहीं, है ना, वो एसिम्टोमेटिक है, तो उसके कुछ भी इम्पैक्ट हुआ नहीं। तो लेकिन सीटी वैल्यू दोनों के 10 है क्योंकि वायरल लोड प्रॉपर है, ठीक है। तो इसीलिए सिविरिटी ऑफ डिजीज़ तो पर्सन टू पर्सन उसकी इम्यूनिटी के ऊपर डिपेंड करती है, है ना, ये सारा आ, कुछ उसके ऊपर डिपेंड करता है रैदर देन कोई और चीज़, ठीक है जी। चलो ये हो गया, इसको थोड़ा सा और डिटेल में मैं अभी चलता हूँ। यहाँ पे हुआ क्या है, महाराष्ट्र ने ये बोला कि भाई हम 24 सीटी वैल्यू रखते हैं, तो आईसीएमआर से को पूछा तो आईसीएमआर ने बोला कि 35। इसका मतलब क्या है कि अगर महाराष्ट्र के अकॉर्डिंग ये महाराष्ट्र ये कहता है कि अगर 24 तक मतलब हम साइकिल चलाएं, उससे पहले पहले 24 तक कोई भी पेशेंट अगर पॉजिटिव डिटेक्ट हो गया तो वो पॉजिटिव है, इसके बाद अगर पॉजिटिव डिटेक्ट होता है तो वो नेगेटिव होगा, क्योंकि इसके बाद हम जाएंगे नहीं, है ना, ऊपर आगे हम उसको साइकिल को घुमाएंगे नहीं। आईसीएमआर बोलती है कि नहीं 35 होगा, मतलब 35 तक अगर कोई पॉजिटिव आ गया पॉजिटिव है, उसके बाद अगर साइकिल करें हम तो वो अगर आ गया पॉजिटिव तब भी वो नेगेटिव है, क्योंकि इसके बाद जाते नहीं है। वैसे मैं आपको एग्जाम्पल के लिए समझा रहा हूँ कि अगर मान लीजिए वो 60 पे आ रहा है, 60 पे हम जाएंगे नहीं तो वहाँ पे पॉजिटिव आए नेगेटिव आए तो रेफर ही नहीं करता, 35 तक जाएंगे। मतलब दोनों में अगर UPSC पूछे कि अगर सीटी वैल्यू आपकी 24 है और दूसरे केस में सीटी वैल्यू आपकी 35 है, तो दोनों में से मैक्सिमम केसेस किस केस में डिटेक्ट कर पाएंगे, तो वो आएगा आंसर ये वाले में। अगर ज़्यादा सीटी वैल्यू है तो मोर केसेस जो हैं वो पॉजिटिव होंगे। इसमें क्या मतलब है कि जैसे मान लीजिए कुछ केसेस है 35 तक, सौ सौ का टेस्ट किया हमने तो हमें जो 70 है वो 24 तक वो पॉजिटिव मिल गए, 30 के अंदर वायरल लोड और कम था, हमें और सीट जो साइकिल घुमाना था तब जाके मिलते, लेकिन यहाँ पे मिले नहीं, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हुआ, 24 तक तो इसके केस में भी 70 मिल गए, 24 से 35 गए तो हमें 15 केस और पॉजिटिव मिल गए, तो यहाँ पे कितने हुए 85, तो 85 तो उतने ज़्यादा केसेस आप डिटेक्ट कर पाओगे। अगर मान लीजिए एक और हाइपोथेटिकल लेते हैं, मैं यहाँ पे सीटी वैल्यू 60 कर दूँ तो और ज़्यादा केसेस डिटेक्ट हो जाएंगे, लेकिन इतना नहीं। फिर वो क्या करते हैं कि मान लीजिए ट्वेंटी फोर थर्टी फाइव है, है ना सीटी वैल्यू, तो सीटी वैल्यू 35 है, मान लीजिए आपका नहीं डिटेक्ट हुआ उस टाइम पे, अगर 60 कर देते तो आपका हो जाता, लेकिन 35 के अंदर नहीं हुआ, तो आप क्या करो, एक वीक के बाद आपकी बॉडी के अंदर ही वायरल लोड बढ़ गया तो आप वहाँ पे जाओगे तो वो फिर ईजिली डिटेक्ट 35 के अंदर ही हो जाएगा। तो ये थी दोस्तों ए टू जेड इसके बारे में फुल इन्फॉर्मेशन। किसी भी कंटेक्स्ट के अंदर क्वेश्चन है आपका गलत नहीं होगा अगर आपको ये समझ आया तो, नहीं आया तो आप कमेंट करके बता सकते हो, हम किसी और दिन इसको दोबारा डिस्कस कर लेंगे। इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन के बारे में यहाँ पे पूछा गया है। It is a private organisation that facilitate cooperation between schedule airlines around the world. Second है as per IATA controlled flight into action, CFIT बोलते हैं इसको। Incident as incident in which there there is a collision with terrain, water और obstacle during the course of flight with indication of loss of control.
One only, two only, both one and two, none of the above. तो यहाँ पे कौन सा इसका आंसर आएगा? तो दोस्तों अगर आपने ये द हिंदू के अंदर पूरा संडे का न्यूज़पेपर है वहाँ पे ये न्यूज़ आई थी, तो इस कंटेक्स्ट के अंदर देखें तो सेकंड स्टेटमेंट दोस्तों गलत है, तो अपना वन ओनली आंसर आएगा। पहली बात तो ये तो प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन है ही है, तो यहाँ पे आपको UPSC पूछेगा ये यूएन के अंदर है, यूएन की स्पेशल बॉडी है या कुछ ऐसा है, वो गलत है। ठीक है, सेकंड स्टेटमेंट बात करते हैं ये न्यूज़ में क्यों है। न्यूज़ में M I seventy five V five helicopter crash हुआ था, यहाँ पे हमारे सी डी एस की डेथ हुई। अब वो हुआ क्यों है ना, तो देखो कोई भी चीज़ क्रैश होती है उसके रीज़न क्या हो सकते हैं। एक तो आउटसाइड हो सकता है, दूसरा आपका कंट्रोल हो सकता है, भाई आपका कंट्रोल जो है वो आपके हाथ में नहीं रहा है ना, लॉस ऑफ कंट्रोल हो गया तो उसकी वजह से डेथ हो सकती है। लेकिन आउटसाइड फैक्टर क्या है, जैसे एनवायरनमेंट है वो वो सही नहीं था, या फिर आपकी कुछ मशीनरी के अंदर प्रॉब्लम थी, टेक्नोलॉजी नहीं थी उतनी, है ना, ये वो कुछ हो सकता है। लेकिन उस केस में जहाँ पे आपकी जो एक्सीडेंट होता है टेरन की वजह से, वाटर ऑब्स्टेकल या कुछ भी, without indication of loss of control, मतलब एंड तक आपका जो कंट्रोल है वो लॉस नहीं हुआ, ठीक है, उसको बोलते हैं हम कंट्रोल्ड फ्लाइट इनटू टेरन। ये आपने डेफिनेशन याद रखनी है। वहाँ पे जो हमारा क्वेश्चन था उसमें विद यहाँ पे था, तो विदाउट है, ये आपने ध्यान रखना है, क्योंकि ये कन्फ्यूजन होती है एग्जाम के अंदर, जल्दी जल्दी पढ़ोगे एक वर्ड है उसको हटाया गया, उसकी वजह से बहुत ज़्यादा चीज़ें चेंज हो जाती हैं। कारण क्या हो सकता है दोस्तों, एनवायरमेंटल थ्रेट हो सकता है, फ्लाइट क्रू एरर, उसके अंदर एरर आ सकता है, है ना। इसके अलावा कॉम्प्रोमाइज़ हो सकता है, सेफ्टी कॉम्प्रोमाइज़ हो सकती है, ये सारी कुछ चीज़ें हैं। इसके अलावा जो कितनी बार या ऑफन कितना होता है, ठीक है, C F T incident accounted for six percent, तो यहाँ पे कमर्शियल एविएशन के एक्सीडेंट, तो यहाँ पे आपको मेंस के लिए आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो। इसके ऊपर आपको क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा कि कितने परसेंट होता है कितना नहीं, ये डेटा जो आप मेंस के अंदर कोट कर सकते हो, ठीक है दोस्तों। ओके, कैसे अवॉइड कर सकते हो आप, टेक्नोलॉजी अपनी इंप्रूव करो, ग्राउंड प्रॉक्सिमिटी वार्निंग सिस्टम है ना, कि आपकी ग्राउंड की साथ प्रॉक्सिमिटी कितनी है, आपको वार्निंग मिल गई, ये सब टेक्नोलॉजी आप उसके अंदर इंस्टॉल करोगे तो यहाँ पे कुछ ना कुछ जो हेल्प मिल सकती है, ठीक है दोस्तों। सिक्स क्वेश्चन देखिए, which among the following plant diseases is और are caused by fungi. कौन सी डिजीजेज हैं जो फंजाई से होती हैं? Tobacco mosaic, black stem rust of wheat, corn smut, coconut stem rot. One and two, one two three, two three four, all of the above. तो यहाँ पे हम बात करते हैं दोस्तों, तो इसका आंसर है टू थ्री फोर। तो यहाँ पे पहला है टोबैको मोज़ेक वायरस, आपने इसका नाम भी सुना होगा, ठीक है जी। तो यहाँ पे पहली स्टेटमेंट आप वैसे निकाल देते तो आपका आंसर यहाँ पे बनता था। तो यहाँ पे फर्स्ट स्टेटमेंट है, फर्स्ट स्टेटमेंट है, फर्स्ट स्टेटमेंट है, तो ये तीन स्टेटमेंट निकलती। ये क्वेश्चन देखने में बहुत टफ है कि आप बोलोगे यार अब हमने डिजीज़ करनी है, नहीं, यहाँ पे टोबैको मोज़ेक वायरस जो है बहुत ही कॉमन है, वेरी वेरी कॉमन, ठीक है। तो उसके बेस के ऊपर आप आंसर निकाल सकते थे। उसके अलावा कैसे निकाल सकते थे, अगर आपने न्यूज़पेपर पढ़ा है तो न्यूज़पेपर के अंदर आपको कोकोनट स्टेम रॉट इसके बारे में अगर पढ़ा है तो आपका चार नंबर और यहाँ पे चार नंबर फिफ्टी फिफ्टी ऑप्शन के अंदर हम चले गए थे, ठीक है जी। तो वहाँ पे हम आपका आंसर ये निकल सकता था, ठीक है दोस्तों। अब बात करते हैं two species of fungi associated with basal stem rot found.
तो यहाँ पे जो नई स्पीसीज है दो, ठीक है, जीनस कौन सा है इसका, गैनोडर्मा। कोकोनट स्टेम रॉट भी इससे रिलेटेड है। तो यहाँ पे अगर हम क्वेश्चन देखें तो ये क्वेश्चन उससे ही है। देखने में क्वेश्चन डिफिकल्ट है, मैं मानता हूँ, ठीक है, लेकिन अगर आपने newspaper पढ़ा है तो तब भी आप फिफ्टी फिफ्टी तक पहुँचते थे। वैसे ही आपने नाम सुना है टोबैको मोज़ेक वायरस, तो तब भी आप वायरल डिजीज़ है यहाँ पे पहुँचते थे, ठीक है। तो बाकी कुछ और करना ही नहीं था। ऑप्शन के अंदर ही दोस्तों ईजी या, या डिफिकल्ट कोई भी क्वेश्चन है वो ऑप्शन के अंदर होता है, ना कि स्टेटमेंट के अंदर, ठीक है दोस्तों। दो फंजाई है जो स्पीसीज जो नेम है गैनोडर्मा कैरालेंसे है, जी सीडो एपलेंटस, ठीक है, एपलेंटम सॉरी। तो यहाँ पे आपको सिर्फ नाम याद करने, इसके अलावा यहाँ पे कुछ भी डिटेल में नहीं पढ़ना। बेसल स्टेम रॉट कैसे होता है, इसका लोकल नाम आंध्र प्रदेश के अंदर क्या है, तमिलनाडु के अंदर क्या है, वो दिया गया है। इसके अलावा यहाँ पे बोला गया कि इन्फेक्शन जो रूट से स्टार्ट होती है, discolouration of stem and leaves हो सकती है, ठीक है जी, फ्लावरिंग वगैरह डिक्रीज हो सकती है, लेकिन यहाँ पे डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है। सिर्फ आपको जो क्वेश्चन बनता है, जो डिफिकल्ट आप सोच सकते हो कि हो सकता है, वो यही क्वेश्चन हो सकता है, ठीक है जी, ओके। सेकंड क्वेश्चन देखिए, which among the following product is or are generally known to contain radioactive material. Again very difficult question अगर मैं बोलूँ, ठीक है, डिफिकल्ट क्वेश्चन है। UPSC ने एक बार क्वेश्चन पूछा था कंप्यूटर के अंदर कौन कौन से जो रेडियो एक्टिव मटीरियल वगैरह यूज़ होते हैं, ऐसा इस टाइप का कोई क्वेश्चन था, ठीक है। I think नहीं, वो वहाँ पे था कि ऑप्शन दिए गए थे कौन से कंप्यूटर से निकलते हैं, उसके अंदर आ, कोई आ, मटेरियल था I think जो रेडियो एक्टिव मटेरियल का एक वहाँ पे ऑप्शन था, किसी को वो पता था, वहाँ से सिंपल आंसर निकलता था। तो यहाँ पे क्वेश्चन है, तो ये अगर newspaper पढ़ा है तो इजी क्वेश्चन है, ठीक है जी। रेडियो एक्टिव मटीरियल किसके अंदर, तो वहाँ one two three is the right answer, ठीक है जी। फोर्थ क्वेश्चन जो स्टेटमेंट है वो नहीं है। अब ये है क्यों, ये अपना द हिंदू के अंदर संडे newspaper, ठीक है, वहाँ पे आपको आर्टिकल मिलेगा साइंस एंड टेक वाले पोर्शन के अंदर। यहाँ पे क्या हुआ रिसेंटली दोस्तों, authority for nuclear safety and radiation protection Netherland, उसने ये बोला कि बहुत से प्रोडक्ट हैं, मैग्नेटिक नेकलेस से लेके मैग्नेटिक स्पोर्ट बूस्ट ब्रेसलेट है ना, स्माइली किट्स, ये वगैरह सारे हैं, इनके अंदर रेडियो एक्टिव मटेरियल होता है जो लीगली परमिटेड जो है उससे भी ज़्यादा होता है, ठीक है दोस्तों। तो इसके अलावा यहाँ पे इन्होंने बोला क्वांटम पेंडेंट है, anti five G pendant, negative ion, jewellery, sleep mask, ठीक है, बहुत से हम टेक्नोलॉजी के लिए, जैसे मान लीजिए यहाँ पे नेगेटिव आयन प्यूरीफायर है, ठीक है दोस्तों, आयनिक एयर प्यूरीफायर, ये बेसिकली यूज़ होता है कि इसके अंदर नेगेटिव आयन निकलते हैं, ये इलेक्ट्रिकली नेगेटिव आयन प्रोड्यूस करता है, एयर के पार्टिकल को क्या करता है उसके साथ, इसके साथ कंबाइन होते हैं और न्यूट्रलाइज करके उनको सरफेस के ऊपर स्टेबल करता है। तो आप शशि थरूर ने भी अपने गले में ये डाला हुआ है as as per this article, ठीक है, तो वो भी यही काम करता है। लेकिन यहाँ पे उन्होंने स्पेशली बोला गया, क्लैरिफाई किया कि वार्निंग अप्लाई नहीं करती आयनिक एयर प्यूरीफायर को, as they are known not to contain radioactive material, तो उसके अंदर रेडियो एक्टिव मटीरियल नहीं होता। चलिए फिर भी मान लीजिए हम इसका मान के चलते हैं कि हाँ ये तो हमें newspaper से पता चल गया कि इसके अंदर नहीं है, है ना, इसके अंदर रेडियो एक्टिव मटीरियल नहीं है।
फिर भी आप कहीं ना कहीं से बुक उठा लेते हैं। मान लीजिए UPSC क्या करती है जब ऐसे क्वेश्चन होते हैं, जैसा UPSC के अंदर एक एंटी माइक्रोबियल वाला क्वेश्चन आया था, वहाँ पे UPSC ने all of the above answer ही नहीं दिया था, ऑल ऑफ the above दिया ही नहीं था। उस कंटेक्स्ट के अंदर UPSC एक चीज़ खेलती है, UPSC कहती है कि चार ऑप्शन है, चार में से जो तीन है या दो है, जो एक है मोस्ट लाइकली है, वही आपका आंसर होगा। चाहे आप इसके ऊपर चले जाओ कि नहीं, एक यहाँ पे आयनिक एयर प्योरीफायर बना था, उसके अंदर रेडियो एक्टिव मटेरियल यूज़ हुआ था, तो उसके अंदर भी यूज़ हो सकता है, तो तब वो आप तब कर सकते हो जब last option all of the above आए, है ना। अब यहाँ पे दिए नहीं हुआ, यही काम UPSC करती है। वो कहती है अगर चारों ऑप्शन प्रोबेबल हैं, हो सकते हैं, लेकिन जो मोस्ट होंगे, जो ज़्यादातर है ना, जो मोस्ट फेवरेट होंगे, वही आपका आंसर होगा, क्योंकि यहाँ पे all of the above answer नहीं है, तो यहाँ पे सी आंसर है। ठीक है दोस्तों, हालांकि जहाँ पे हमारा जो आर्टिकल ही बता रहा है कि जो फोर्थ है उसके अंदर नहीं यूज़ होता। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पे ये भी बताया गया कि जो इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी है उसने क्या वो इसको रिस्ट्रिक्ट करती है कि ऐसा आपने रेडियो एक्टिव मटेरियल यूज़ नहीं करना। तो आपको UPSC इस यहाँ से भी एक क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि जो इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी की गाइडलाइन है वो न्यूक्लियर मटेरियल जो है, जो रेडियो एक्टिव अपना न्यूक्लियर एनर्जी प्रोड्यूस करने के लिए है ना, न्यूक्लियर बॉम्ब बनाने के लिए, वहीं पे उसके कंटेक्स्ट के अंदर ही गाइडलाइन ज़्यादातर प्रोवाइड करती है, सर्वेलेंस प्रोवाइड करती है, ना कि आपका जो नॉर्मल जो प्रोडक्ट है उनके अंदर रेडियो एक्टिव मटेरियल यूज़ हो उसके अंदर कोई गाइडलाइन है, वो भी स्टेटमेंट गलत होगी, इससे ये भी पता चलता है। सो दिस इज़ ऑल दोस्तों, आई होप कि हमने कुछ नया सीखा होगा। किस टाइप के क्वेश्चन होते हैं UPSC के अंदर वो आपको देखना ज़रूरी है, आंसर निकालना ज़रूरी नहीं है, इतना सीखना ज़रूरी है और आपने सीखना ही है। एग्ज़ाम के अंदर अपने आप देखना, आप बड़ी अच्छे से सॉल्व होंगे। सो मिलते हैं next time, thank you very much.